अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरसलान खोखर, आप देख रहे हैं प्रोग्राम Play Field. पाकिस्तान ने दूसरा वनडे इंटरनेशनल वेस्ट इंडीज से जीता और सीरीज अपने नाम कर ली। बाबर आजम ने एक शानदार रिकॉर्ड अपने नाम किया। तेंदुलकर, कोहली, रिकी पॉन्टिंग, बड़े बड़े कैप्टन्स को पीछे छोड़ दिया। हाशिम आमला के रिकॉर्ड्स के पीछे तो पड़ ही गए हैं बाबर आजम। विराट कोहली के रिकॉर्ड्स को काफ़ी देर से तोड़ते चले आ रहे हैं। एक और रिकॉर्ड, ओडीआई की जो सुपर लीग चल रही है वर्ल्ड कप के हवाले से, उसमें थाउजेंड रन करने वाले तेज़ तरीन कैप्टन थर्टीन इनिंग्स में बाबर आजम ने एक हज़ार रन किए हैं। ये कोई नाइन्टी प्लस की एवरेज बनती है उनकी अगर हकीकतन देखा जाए तो। सत्रह इनिंग्स में विराट कोहली ने किए थे इससे पहले, और फिर ए बी डिविलियर्स और दीगर अट्ठारह और सत्रह इनिंग्स केन विलियमसन ने किए थे। बाबर आजम शानदार तरीके से रिकॉर्ड तो तोड़ रहे हैं, लेकिन एक अच्छी चीज़ ये है कि उनकी बैटिंग में जो कंसिस्टेंसी नज़र आती है वो उसको कैरी और कंटिन्यू करना चाहते भी हैं, उनकी विलिंगनेस भी है और उस पर काम भी कर रहे हैं। यही चीज़ यंगस्टर्स जो आ रहे हैं बाबर आजम को फॉलो करते हुए, सिर्फ फॉलो बैटिंग स्टाइल या ड्राइव मार लेना नहीं होता, कंसिस्टेंसी और बॉल मेरिट पर खेलना सबसे बड़ी मेरा ख्याल है फॉलोशिप होती है। अगर आप किसी को फॉलो करना चाहें तो इससे अच्छी कोई चीज़ नहीं होती। उसके साथ साथ जनाब अली, बड़े अरसे बाद मैंने स्टारडम देखा और मैं बड़ा खुश हुआ कि मुल्तान के मैच में ही एक फ़ैन सारे हिसार तोड़ कर आया और उसने शादाब को गले लगाया। ये सालों पुरानी बात होगी, मेरा ख्याल है लास्ट टाइम मैंने शायद ये चीज़ होते वसीम अकरम, सईद अनवर, शोएब अख्तर, वकार यूनुस या इंजमाम उल हक, मोहम्मद यूसुफ, इनके साथ देखी। इसके बाद ये चीज़ हमने देखी नहीं, दुनिया भर में होती है लेकिन पाकिस्तान में ये एकदम से ख़त्म हो गई, गायब हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ वापस आई। इस पर भी बात होगी। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में बाबर आजम चौथे पर चले गए, शानदार बाबर आजम तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। चौदहवां फ्रेंच ओपन मिडल वो रहा जनाब अली नडाल के नाम, और फ्रेंच ओपन चौदहवां नडाल के नाम रहने के साथ साथ बाईस ग्रैंड स्लैम जीत गए नडाल। शानदार परफॉर्मेंस, यंगस्टर्स उनके आगे टिक नहीं पा रहे, नोवाक जोकोविक जैसे बड़े बड़े प्लेयर्स उनके आगे टिक नहीं पा रहे। नडाल जब अपनी इंजरी पर काम करके वापस आते हैं तभी वो कुछ ना कुछ शानदार परफॉर्मेंस देते हैं, और इस बार तो उनकी फिटनेस बता रही है कि अभी उन्होंने और बहुत सारे लोगों को पछाड़ देना है। पाकिस्तान ने इस बार फिर फीफा वर्ल्ड कप के लिए फुटबॉल तैयार किया है, ये पाकिस्तान का एक और एजाज़ है। तो ये थी जनाब अली क्रिकेट की खबरें। अब बात होगी पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ के हवाले से। फैसल अतहर साबिक पाकिस्तानी टीम के क्रिकेट, हमारी पाकिस्तान नेशनल टीम के ओपनिंग बैट्समैन रहे हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल भाई अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
और रिजवान हैदर साहब क्रिकेट एक्सपर्ट हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान भाई अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
फैसल भाई, बाबर आजम माशाल्लाह से आ, मतलब मेरे, मैं, आपको तो पता ही है कि मैं उसका कितना बड़ा फ़ैन हूँ, शानदार तरीके से आगे बढ़ रहा है। लेकिन अच्छी चीज़ ये कि कंसिस्टेंसी जिसका मैं जिक्र कर रहा था, फैसल भाई, कंसिस्टेंसी को फॉलो करना मेरा ख्याल है ज़्यादा ज़रूरी है यंगस्टर्स के लिए, ना कि सिर्फ ड्राइव फॉलो कर ली, शॉट फॉलो कर लिए। यही मामला रिजवान का है, रिजवान भी बड़े तेज़ तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। वनडे में थोड़ी लैकिंग है, लेकिन उसके बावजूद दो बड़े फॉर्मेट टी ट्वेंटी और टेस्ट में वो आगे बढ़ रहा है। बाबर के हवाले से कुछ कहें।
बाबर के हवाले से अगर आप बात कर रहे हैं और आप पूरी पूरी दुनिया तकरीबन उसकी बैटिंग की फ़ैन हो गई और जो कंसिस्टेंसी उसके पास है, उसके लिए उसका माइंडसेट बड़ा जो माइंडसेट है वो स्टेबल है, उसी माइंडसेट के साथ जा रहे हैं, ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करते, उनके पता है कि उनकी स्ट्रेंथ्स क्या है और कोशिश करते हैं वो अपनी स्ट्रेंथ्स के मुताबिक ही खेलें, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं करते जिसकी वजह से कंसिस्टेंसी है। दूसरी चीज़ ये है कि माइंड में या तो प्रीवियस परफॉर्मेंस नहीं आपके जहन में रहती है कि जिसकी वजह से आप ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होते, तो कॉन्फिडेंस एंड ओवर कॉन्फिडेंस का बड़ा बेहतरीन बैलेंस है जिसकी वजह से वो कंसिस्टेंट होते जा रहे हैं और अपनी इनिंग बैटिंग के साथ वो बहुत ज़्यादा मुझे लगता है कि बहुत अटैच हैं, बहुत प्यार करते हैं, वो आराम से अपनी विकेट देना पसंद नहीं करते, इसी वजह से उनकी बैटिंग में कंसिस्टेंसी बहुत है। स्ट्रेंथ्स तो बहुत हैं, अब स्ट्रेंथ्स को वो सुपर स्ट्रेंथ्स में कन्वर्ट होती चली जा रही हैं वो स्ट्रेंथ्स, और जनरली भी हमने देखा है कि यही काम करना चाहिए, वीकनेस की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं देना चाहिए अगर वो फैटल नहीं है कि आपको बार बार आउट वहाँ हो रहे हो। लेकिन ये बाबर आजम स्ट्रेंथ्स पे ही हैं और स्ट्रेंथ सुपर स्ट्रेंथ्स में जा रही हैं, जिसके ये रिकॉर्ड्स ये ब्रेक करते जा रहे हैं और नए नए रिकॉर्ड्स बनाते जा रहे हैं। सो ये बड़ा सिंपल रखा हुआ है इन्होंने, नए एक्सपेरिमेंट्स नहीं करते, बस सिंपल इतना है। और यही चीज़ हमें फॉलो करनी होती है कि आप जब चीज़ें स्किल्स वगैरह आप इम्प्रूव कर जाते हैं तो जो चीज़ें हैं आप उसके साथ स्टिक रहे, नए एक्सपेरिमेंट्स ना करें, तो जो कर सकते हैं वो बेस्ट उसी को करते चले जाएं। यही वजह है कि बाबर आजम आप देखते हैं कि कंसिस्टेंट है।
ठीक है फैसल भाई, एक छोटा सा ब्रेक लेना है मुझे, न्यूज़ ब्रेक से वापस आता हूँ तो बात को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक. ब्रेक पर जाने से पहले बात हो रही थी बाबर आजम के हवाले से। फैसल भाई ने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि अपनी स्ट्रेंथ पर रहें, कोई नया एक्सपेरिमेंट बाबर नहीं कर रहा जिसकी वजह से अपनी स्ट्रेंथ और अपनी स्किल्स का फुल इस्तेमाल कर रहा है। हैदर रिजवान हैदर साहब हमारे साथ मौजूद है। रिजवान भाई, इमामुल हक, एक तो बाबर पे बात करें ही करें, इमामुल हक बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्म कर रहा है। मेरा ख्याल है इतनी ज़्यादा क्रिटिसिज्म के बाद अगर कोई बंदा इतनी शानदार परफॉर्मेंस दे तो फिर बनता है जी उसकी तारीफ।
Uh, बिल्कुल अरसलान, मैं तो खुद you know I am one of the critics of Imam ul Haq. I never really liked him, his batting style, लेकिन you know credit where credit is due.
He has worked hard, उसने बहुत मेहनत की है, कंसिस्टेंटली ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के खिलाफ स्कोर कर रहा है, अभी भी दो मैचों में स्कोर कर रहा है। सो, uh, और you know इतना प्रेशर जब आपको हर बंदा आपके ख़िलाफ़ हो, आपको पता है जी क्राउड भी ख़िलाफ़ है, मुझे पर्ची की भी लोग कह रहे हैं, ग्राउंड में जाता है तो बड़ा प्रेशर होता है ग्राउंड में वैसे भी एक बंदे के ऊपर, जब आप you know बीस हज़ार लोग देख रहे हैं, लाइव टेलीविजन पे आप मैच स्क्रीन हो रहे हैं और उस पर आपको you know that everyone is against you, आपको ऊपर भी एक इल्ज़ाम है कि जी आप किसी के you know relation की वजह से आए हुए हैं, और फिर उस प्रेशर में खड़े होकर कंसिस्टेंटली मैचों में स्कोर करना, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट मैच में भी उन्होंने दोनों इनिंग में सौ बनाई, फिर वनडेज में भी स्कोर किया, अभी वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ भी कर रहे हैं।
हम्म।
So hats off to him, you know he deserves his spot.
अच्छा, एक मज़े की चीज़ और भी है फैसल भाई, जो स्टेटिस्टिक्स पे काम करने वाले लोग हैं, स्टेटिस्टिक्स को देख के वो ये कह रहे हैं कि अगर इमामुल हक 50 प्लस स्कोर करता है तो दूसरी पोजीशन वनडे से भी छिन जाएगी विराट कोहली की, और फिर वहाँ पर भी इमामुल हक जम जाएगा, तो अच्छा नहीं हो जाएगा बाबर <laughs> पहले पे और दूसरे पे इमाम?
डेफिनेटली अगर आप परफॉर्म करेंगे और ये जितनी भी स्टेजेस हैं तो ये परफॉर्मिंग स्टेजेस हैं और जो जो आप परफॉर्म करेंगे उसके रिवॉर्ड्स तो आपको मिलेंगे और ओपन है, अब वो लोग भी परफॉर्म करेंगे तो ज़ाहिर है उनके भी रैंकिंग बेहतर रहेगी। अब ये लोग अगर शो कर रहे हैं तो डेफिनेटली ये तो इनको मिलना चाहिए और इस पर हमें खुश होना चाहिए और कमाल की बात है ये। और सबसे ज़्यादा कमाल की बात है कि पाकिस्तान के सारे प्लेयर्स, जी जी।
फैसल भाई एक चीज़ और बताएं, एक चीज़ और जो मैं माजरत आपकी बात काटी, जो रिजवान भाई को भी मैंने कहा, बड़े लंबे अरसे के बाद स्टारडम वापस आया। आपको याद होगा हम ये काम वसीम अकरम, शोएब अख्तर, इनको देखकर बड़े खुश होते थे कि लोग आके गले मिल रहे हैं, प्यार कर रहे हैं। कल इतनी सिक्योरिटी का हिसार तोड़ के फ़ैन अंदर आता है, शादाब को गले लगाता है, क्या कहते हैं?
देखिए पाकिस्तानी कौम की बात कर लें, पाकिस्तान की बात कर लें, तो एक क्रिकेट ही है तो जो खेली जा रही है जिसको सब फॉलो करते हैं और बड़े अच्छे तरीके से क्रिकेट हो रही है हमारे पाकिस्तान में और क्रिकेट से अटैचमेंट, एफिलिएशन हमारी बहुत ज़्यादा हो गई है। अब जब हमारे लड़के परफॉर्म करते हैं, हमारी टीम आगे जाती है और जिस तरह के रिवॉर्ड्स आईसीसी में हमारे लड़कों ने रिवॉर्ड्स दिए हैं और डिफरेंट अंदाज में ये परफॉर्म कर रहे हैं, तो डेफिनेटली वो जो अटैचमेंट है या फैन फॉलोइंग है वो आपकी बढ़ती है और जब आपको मौका मिलता है तो ज़ाहिर है क्यों नहीं हम अपने स्टार्स को जाके मिलेंगे और गले मिले या हाथ मिले, ये तो हर इंसान और हर पाकिस्तानी ये चाहता है। तो अगर ये इस तरह परफॉर्म करते रहेंगे तो यही वो इंटरेस्ट है जो हम गेन करते हैं, जिससे हमारी टीम को भी फ़ायदा होता है और लोगों पर भी एक इसका बड़ा अच्छा इन्फ्लुएंस होता है, इम्पैक्ट पड़ता है।
ये बात सही है रिजवान भाई। एक तो बाबर आजम पे थोड़ा सा मैं ये कहता हूँ, जब हारिस जैसे प्लेयर्स आए हैं, नए प्लेयर्स हैं, इनके पास मौका है कि बाबर आजम जैसे बड़े प्लेयर के साथ एक तो ड्रेसिंग रूम शेयर करना ही बहुत बड़ी बात है, साथ रिजवान है और फिर आपके शाहीन शाह अफरीदी वहाँ पर मौजूद है। सारे वो प्लेयर्स जो इस वक्त दुनिया भर में बॉलिंग में या बैटिंग में टॉप रैंक्ड है माशाल्लाह। पाकिस्तानी टीम हर जगह दिखाई दे रही है। बड़े अरसे बाद मैं खुश हो रहा हूँ इस चीज़ से अल्हम्दुलिल्लाह।
क्या कहते हैं, कितना बेहतर मौका होता है आपके लिए सीखने का, ख़ास तौर पे हारिस जैसे प्लेयर के लिए? खैर है वो ओपनर से थोड़ा नीचे उसका गया है अपना बैटिंग ऑर्डर, लेकिन बहरहाल मौका तो है।
नहीं नहीं देखिए ओपनर का तो मसला ये है ना कि आपको यू have माशाल्लाह सो मेनी ऑप्शंस अवेलेबल के जगह बनाने के लिए आपके पास पोजीशन ही फाइव और सिक्स की अवेलेबल है वन डेज़ में और इवन टी ट्वेंटीज़ में भी आपको थ्री के नीचे पोजीशंस आ जाती हैं।
सही।
हारिस के लिए बल्कि मैं तो कहूँगा थोड़ा सा मुझे एतराज़ ये है कि पिछले जो पहला वनडे था जिसमें हारिस को आपने बैटिंग ही नहीं कराई, वो खुशदिल से पहले उसका चांस देना ज़रूर चाहिए था क्योंकि घबराना नहीं चाहिए आपको।
लेकिन सर चले खुशदिल ने वहाँ तो काम कर दिया ऐसा ज़बरदस्त।
वो तो खैर नहीं नहीं खुशदिल प्लेड वंडरफुली, हम तो उस पर तो बात ही नहीं कर रहे।
हम्म।
Khushdil actually man of the match performance ही उसकी थी जिस तरीके से वो लेके गया।
सही।
बट हमें वो जो अपने हमारी आदत है ना यंगस्टर्स को छुपा के पीछे कर देने वाली, वो ज़रा कम करनी चाहिए। हारिस के लिए भी और even I would would have wanted to have a few more options available जिनको मौका दिया जाता, because West Indies have come और आजकल आपको पता है पाकिस्तान का लेवल थोड़ा सा वेस्ट इंडीज़ से ऊपर ही है, तो यंगस्टर्स को चांस देना चाहिए।
हम्म।
आप you can go to the West Indies और और द वर्ल्ड कप जो अभी आ रहा है आपका टी ट्वेंटी का, और उस वक्त आप जाके नए प्लेयर्स को ले आए और उनको उनको एक्सपोजर ना दिया हो।
हम्म।
जैसा धानी वगैरह को आपने वसीम को कल पड़ी है मार, लेकिन बाद में कम बैक किया, उसने तीन आउट भी किए। तो यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है एक सीनियर प्लेयर के साथ खड़े होने में, उससे गप लगाने में, उससे बात करने में, नेट्स में उसके साथ रहने में। इट इज़ नॉट कि ग्राउंड के अंदर पचास ओवर में क्या होता है, जो बाकी पूरा एटमोसफेयर उसको मिलता है उससे उसके कॉन्फिडेंस और एक्सपोजर में बहुत फ़र्क पड़ता है।
फैसल भाई, धानी जिक्र कर ही दिया है तो मैं चाह रहा था कि इस पर थोड़ा आगे चल के बात करें, लेकिन इस वक्त हसन अली अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि फॉर्मेट्स का फ़र्क है। हसन अली टेस्ट में नो डाउट बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, सब वो वैसे ही अच्छा बॉलर है, लेकिन जब हम उन्हें देखते हैं अचानक से पता नहीं क्या हो जाता है उन्हें, जब वो स्कोर देने पर आते हैं फिर उनका स्कोर नहीं रुकता, विकेट नहीं उनसे निकलती। तो ऐसे मौके पर बेशक वो बड़ा बॉलर है, वो आराम से वापस आ सकता है, टीम का हिस्सा है, थोड़ा बेंच उनको भी बिठा देना चाहिए, बेंच पे धानी को मौका मिलना चाहिए।
आप देना चाह दे सकते हैं और जब तक आप एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे before entering to the major events और आपकी टीम फॉर्मेशन, तो फिर उसके लिए आपकी डिसीजन मेकिंग स्ट्रांग नहीं होगी। अगर आप धानी को चांस देते हैं, हसन अली की पहले आपने बात की तो हसन अली का जिस तरह के ये बॉलर्स हैं, पास्ट परफॉर्मेंसेज रही हैं, सो इनको थोड़ी सी हेल्प चाहिए होती है पिच में से। अगर इनको हेल्प मिलती है, क्योंकि लेंथ बॉलर है, लेंथ पे बॉलिंग करते हैं, पेस इतना इफेक्टिव नजर नहीं आता, अगर थोड़ी सी भी पिच में हेल्प होती है तो ये बड़े डेंजरस हो जाते हैं। अदरवाइज हमने पिछले मैच में देखा फ्लैट ट्रैक था तो वहाँ उनको हेल्प नहीं मिली, वहाँ पे भी स्ट्रगल की। तो इसलिए लेकिन धानी के पास हमें एडवांटेज ये है कि धानी के पास पेस भी है और धानी जिस तरह का करैक्टर है, अगर वो टीम में फिट इन होते हैं तो वो कोहेजन ऑफ द टीम्स अगर हम बात करते हैं तो टीम की जेलिंग वो बहुत अच्छी हो सकती है उनके साथ और परफॉर्म तो वो कर रहे हैं। और जब तक हम टेस्ट नहीं करेंगे, जब तक हम कॉन्फिडेंस नहीं देंगे, जब तक हम ट्राई आउट नहीं करेंगे तो हमें हमें लोगों का स्ट्रेंथ का पता नहीं चल सकेगा और हमारी डिसीजन जो हैं before entering to the major events वो इफेक्टिव नहीं हो सकेंगी।
अच्छा, बड़ी सही बात है रिजवान भी, जैसे कई ऐसे बड़े बॉलर्स हैं जो मुख्तलिफ फॉर्मेट्स में खेलते हैं लेकिन किसी में खेलते हैं किसी में नहीं खेलते हैं। मिचेल स्टार्क की मैं बात करूं, अब उनकी एज होती जा रही है तो उनको वो कोशिश करते हैं कि वो टेस्ट में उनका बड़ा ज़्यादा उनका साथ रहे। पैट कमिंस देख लें आप, पैट कमिंस हमें नहीं देखते मुख्तलिफ फॉर्मेट्स में, लेकिन वो टेस्ट कैप्टन भी है। इसी तरह हसन अली है, क्या बेहतर नहीं है कि आप फॉर्मेट सेलेक्ट कर लें कि यार ये बॉलर इस फॉर्मेट के बहुत अच्छा हो सकता है? धानी को आपने टी ट्वेंटी से सेलेक्ट किया, टेस्ट में डाल देते हैं।
नहीं देखिए, जो अच्छा प्लेयर है वो तो हर जगह चल जाता है, लेकिन फिर उसका मसला ये है कि आपने इतनी ज़्यादा क्रिकेट खेलनी है, आपने टेस्ट क्रिकेट भी खेलनी है, वन डे भी, फर्स्ट क्लास भी, प्लस आपके साथ ये दूसरे जो लीग्स वगैरह चल रही होती हैं, सो उसमें आपकी जो फिजिकल फिटनेस है वो मैटर बहुत करती है।
हम्म।
और देखिए ना, जिस तरह पैट कमिंस और मिचेल स्टार्क की आप बात करें, उन्होंने अपने डिफाइन कर लिया, उनके पास they have a large pool of players. उन्होंने पहले मौके दिए लोगों को, फिर उनको आइडेंटिफाई किया उनकी कोचेज़ ने कि यार ये तुम इस चीज़ के लिए हो, तुम इस चीज़ के लिए हो, तुम इस चीज़ में फॉर्मेट में you are better off. और अगर उसके बाद ऑप्शन हो तो तुम एक दूसरा फॉर्मेट भी खेलो, और अगर कोई इतना केपेबल है जिस तरह कोहली या बाबर आजम या रिजवान, तो वो तो तीनों फॉर्मेट भी खेल लेते हैं। बट हमें हसन अली के ऊपर भी देखें, जैसे हमने पहले भी बात की थी, उसकी स्पीड थोड़ी सी कम हो चुकी हुई है पहले से कंपैरेटिवली। सो कई फॉर्मेट्स में उसको और बड़ा वो उसकी लिमिटेड किस्म की स्विंग और सीम की ऑप्शंस हैं, जहाँ पे वो क्योंकि वो कुछ उसके लिए प्रॉब्लम्स आ जाती हैं अगर बैट्समैन सेट हो जाए और लिमिटेड फॉर्मेट में।
अच्छा, अगर पिच भी थोड़ी हेल्प करे तो मेरा ख्याल है वहाँ वो काम कर जाता है, जहाँ पिच हेल्प ना करे तो वहाँ थोड़ा प्रॉब्लम करता है।
पिच जी जी बिल्कुल एग्जैक्टली। देखिए, लेकिन हमारा जो कोचिंग का इश्यूज है ना, वो अभी तक उधर ही हमारे फंसे हुए हैं कि we have we have not defined a system जिसमें हम चीज़ें आइडेंटिफाई कर सकें। उसकी एक एग्जांपल ये है कि शान मसूद को उन्होंने इंग्लैंड में टी ट्वेंटी का कैप्टन बना दिया है, कि हमने उसको अभी तक टीम में नहीं लाया, हालांकि he is been performing for the last one and half year.
कैप्टन डर्बी शायद,
तो उनके कोचेज़ ने नोइंग कि यार ये एक ओवरसीज़ प्लेयर है, उसकी लिमिटेड लैंग्वेज के स्किल्स हैं, even then he is good enough to make sure कि उनकी टीम को वो लीड करे। हम यहाँ पे उसको अपने फॉर्मेट में नहीं, अभी तक मौका नहीं दिया उसको, you know.
ये बात सही है। एक छोटा सा ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक से वापस आते हैं तो इसी पर बात करेंगे। वेलकम बैक जी। अब ज़रा बात करेंगे पाकिस्तान के बॉलिंग पर। बॉलिंग अटैक पाकिस्तान का बहुत अच्छा है, लेकिन मुल्तान के पिच जहां पर स्कोर ज़्यादा होने थे वहां पर पहले मैच में 300 रन दे दिए वेस्ट इंडीज़ जैसी टीम को, वो तो पाकिस्तान की बैटिंग बड़ी ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ी तो हमने 300 रन बासानी चेस कर लिए। अच्छा जी फैसल भाई, बॉलिंग के हवाले से मुझे ज़रा बताएं, आपकी नज़र में इस वक्त जो हमारा प्रेजेंट स्क्वाड है उसके अंदर बेहतर तरीके से आप समझते हैं कि हारिस रऊफ़, शाहीन और वसीम जूनियर ये एक साथ होने चाहिए फास्ट बॉलर्स में, या फिर हसन अली का होना ऑस्ट्रेलिया जैसी पिचेस पे जो आने वाला वर्ल्ड कप है वहाँ ज़रूरी है?
देखिए, पहले असल एक बात को समझना है कि हमें हमारे पास इस वक्त स्क्वाड में जो हैं वो पांच फास्ट बॉलर्स हैं, पेसर्स हैं और तीन स्पिनर्स हैं। एक इफ्तिखार को अगर आप काउंट करते हैं तो चार स्पिनर्स हैं। सो, हमें आगे को तो ज़रूर देखना होता है, लेकिन हमें जब करंट पोजीशन पे जो मैचेस चल रहे हैं, जो कंडीशंस हैं, हमें उसके लिहाज से भी फैसला करना होता है। अब हमारे मुल्तान में मैचेस चल रहे हैं, फ्लैट ट्रैक्स हैं, गर्मी ज़्यादा है। पिछले मैच में असल स्पिन ट्रैक हो गया था, तो उससे पहले पहले मैच में फ्लैट ट्रैक था तो काफ़ी बॉल जा रहा था। तो हमारे पास ऑप्शन डिफरेंट किस्म के होने चाहिए और हमें स्पिनर्स को भी थोड़ा सा चांस लेना चाहिए। अगर हम आगे की सोचते हैं तो हमें चांस लेना होगा। वेस्ट इंडीज़ जिस तरह ये दो मैच जीत चुके हैं तो एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। जाहिद महमूद बाहर बैठे हुए हैं, फिफ्टी ओवर का गेम है, ये टी ट्वेंटी गेम फॉर्मेट नहीं है। सो इसमें हमें दस ओवर्स करने होंगे, तो हमें जाहिद महमूद को अगर आप चांस देते हैं एक और स्पिनर को, शादाब क्योंकि
अच्छा फैसल भाई एक बात बताएं फैसल भाई, आपने खुद भी जाहिद के साथ खेला है ना डोमेस्टिक में भी?
जी, जाहिद के साथ खेला भी है और काफ़ी अरसे से वो स्टेट बैंक में स्टेट बैंक से खेलते रहे थे, फर्स्ट क्लास काफ़ी अरसे से खेल रहे थे, तो काफ़ी इफेक्टिव बॉलर हैं। मेरे ख्याल में लॉन्गर फॉर्मेट में तो वो बहुत सूट करते हैं, शॉर्टर फॉर्मेट्स में उनको थोड़ी डिफिकल्टी होती है क्योंकि वो लूप देते हैं, वेरिएशन उनके पास थोड़ा सा है, इसलिए है फ़ायदा।
ये मैं यही चीज़ सुनना चाह रहा था, यही आपसे पूछना चाह रहा था कि वनडे के लिए क्या जाहिद सूट करता है, क्योंकि टी ट्वेंटी में तो कोई बड़ी परफॉर्मेंस नहीं वो दे सके और कोई इम्प्रेस भी नहीं कर पाए।
यस, लॉन्गर फॉर्मेट में ज़ाहिद टेस्ट क्रिकेट हो या ये वन फिफ्टी ओवर गेम हो, यहाँ इफेक्टिव हो सकते हैं।
क्या कहते हैं रिजवान भाई?
अतर भाई, मुझे जो सिर्फ जाहिद के ऊपर ना, आपने तो खेला भी है उसके साथ, बट फर्स्ट क्लास में भी उसकी कोई एवरेज 36 की है, यानी कि he is getting wickets at an average of 36 run per over per wicket, तो वो थोड़ी ज़्यादा हाई है फॉर फर्स्ट क्लास क्रिकेट। आमतौर पर तो जो सत्ताईस अट्ठाईस छब्बीस की एवरेज होती है तो फिर आप टेस्ट क्रिकेट में आते हैं तो फिर भी आप थर्टी प्लस पर रहते हैं। सो मुझे उसकी सिर्फ एवरेज पे एतराज़ है कि उसने इवन फर्स्ट क्लास में कभी कोई बहुत लंबी या सीज़न में पचास साठ विकटों वाला सीज़न नहीं अभी तक गुजारा, हालांकि आठ दस साल हो गए खेलते हुए, बारह।
आप सही बात कर रहे हैं रिजवान, लेकिन अगर मैं आपसे इस बात में शेयर करूं कि हमारे जो फर्स्ट क्लास डोमेस्टिक क्रिकेट है, फर्स्ट क्लास क्रिकेट है, हमारा जो प्लेइंग कंडीशंस हैं वो काफ़ी चेंज हुई हैं। कितने बॉलर्स हैं जो इतने आउट कर रहे हैं, स्पिनर्स नहीं कर पा रहे, फास्ट बॉलिंग ज़्यादा चलती है और हम ज़्यादा फास्ट बॉलर पर डिपेंड कर रहे होते हैं क्योंकि वहाँ पे हेल्प ज़्यादा फास्ट बॉलर को होती है, जिस तरह का वेदर होता है, जो कंडीशन होती है, तो स्पिनर्स को तो वैसे भी मौका कम मिलता है।
हम्म
सो, हमें अगर हम डिफरेंट कराची में जो मैचेस होते हैं वहाँ स्पिनर्स थोड़े से इफेक्टिव हो जाते हैं। अगर पंजाब में हमारा डोमेस्टिक का मैचेस होते हैं तो वहाँ तो फास्ट बॉलर्स ही छाए हुए होते हैं।
अच्छा एक और चीज़ फैसल भाई, आप दो हजरात से पहले मैं ज़रा रिजवान भाई से और फिर आपसे फैसल भाई, आप तो डोमेस्टिक की खुद कमेंट्री वगैरह भी आप शुरू कर दी है तो काफ़ी कुछ आप खुद देख भी रहे होते हैं।
तो ये एक वजह हो सकती है।
रिजवान भाई, हमारे पास स्पिनर्स भी अब बड़े लिमिटेड, जैसे फास्ट तो हैं हमारे पास, पीछे ऑप्शंस भी बहुत हैं। अभी नसीम है, हसनैन अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया, हसनैन पे करता हूँ मैं अभी बात भी। हमारे पास स्पिनर में बड़े कम ऑप्शन रह गए हैं। अभी इमाद वसीम, नवाज, शादाब, जाहिद, इन्हीं के बीच में हम घूम रहे हैं और ऑफ स्पिनर नहीं है कोई।
असल में आपके पास आ, हमने पीछे रिसेंटली खेली बहुत ज़्यादा टी ट्वेंटी है तो उसमें इमाद वसीम जैसे बॉलर जो कि ज़्यादा स्पिन या फ्लाइट नहीं देते वो भी चलते रहे लेकिन Nawaz is a good choice. Left arm में आपके पास खुशदिल भी आ गया।
हम्म
असल प्रॉब्लम आपकी वो लेग स्पिनर भी नहीं है उस्मान कादिर है जाहिद महमूद है लेकिन वो आपने ऑफ स्पिनर का मसला है कि अभी आपके कितने साल हो गए हैं आपके पास सईद अजमल और सकलैन के बाद आपने किसी को आइडेंटिफाई ही नहीं किया कि यार ये लॉन्ग टर्म में हमारा you know next five year plan है कि इसके ऊपर काम हो रहा हो।
हाँ है, ऑफ स्पिनर मसला है।
अकेडमीज़ में भी हमें कोई फास्ट बॉलर्स तो नज़र आ रहे हैं जिन पे काम हो रहा है लेग स्पिनर और ऑफ स्पिनर भी सॉरी लेफ्ट आर्म स्पिनर और लेग स्पिनर नज़र आ रहे हैं।
इवन सर पीएसएल में नहीं दिख रहे ऑफ
पीएसएल में आपको किसी टीम के पास आपके पास अच्छा ऑफ स्पिनर नहीं था और ना आपको नेशनल टी ट्वेंटी जो अक्टूबर में हुआ तो उसमें भी हमें कोई नज़र नहीं आया।
ऑफ स्पिनर नहीं, बिल्कुल सही बात है। एग्जैक्टली, यही कह रहा हूँ, डोमेस्टिक में ही एकदम से काल पड़ गया।
सर आपको हमने याद है पिछले दो दो प्रोग्राम पहले बात भी की थी कि आपको एक कैंप लगाना चाहिए डिफरेंट शहरों में आपको मिडिल ऑर्डर बैट्समैन के लिए और ऑफ स्पिनर्स के लिए क्योंकि ये दो चीज़ें हम लैक कर रहे हैं in every format test cricket हो वनडे हो या टी ट्वेंटी।
हम्म वैसे ये आइडिया अच्छा था। क्या कहते हैं फैसल भाई, आइडिया अच्छा है कि स्पेसिफिक पोजीशंस के लिए कैंप लग सकता है कि अगर हम मिडिल ऑर्डर में थोड़ी लैकिंग कर रहे हैं, जैसे अभी लास्ट मैच में आप देखें इजीली 300 हो सकता था, इमाम और बाबर शानदार खेल रहे थे, बस वो जाते हैं तो फिर पूरी टीम पीछे से लुढ़क <laughs> लुढ़क जाती है। हम वहाँ मिडिल ऑर्डर के लिए कर सकते हैं। और दूसरा ऑफ स्पिनर, ये क्यों आप देख रहे हैं फैसल भाई कि बड़े ऑफ स्पिनर नापैद होते जा रहे हैं?
देखें इसमें रिजवान भी सही बात कर रहे हैं और इसमें हमें देखना पड़ेगा टैलेंट आइडेंटिफिकेशन प्रोग्राम्स बनते हैं जिसमें से आप ऑफ स्पिनर्स को या बैटर्स को या फास्ट बॉलर्स को आप उनकी स्ट्रेंथ्स को देखकर आप उनको इंडक्ट करते हैं।
हम्म
यहाँ डिपेंड करता है नेचर एंड नर्चरिंग, यानी नेचर उनको जेनेटिकली चीज़ें ऐसी एडवांटेज या स्ट्रेंथ बेसिस पे आप सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको एक प्रोग्राम चाहिए होता है जहाँ आप प्लेयर्स डेवलप कर रहे होते हैं, नर्चरिंग, यानी मेंटली भी, फिजिकली भी, टैक्टिकली भी, तब जाके प्लेयर वो उस उस जोन में आता है जहाँ पे ट्रेन टू विन पोजीशन में आ जाता है कि उसको विन करना होता है और ये चीज़ें सिखाना होती है। और जब तक हम डोमेस्टिक क्रिकेट को हम देखते हैं, बहुत सारी चीज़ें काबिल तारीफ़ हैं क्रिकेट बोर्ड की और बहुत अच्छी हो रही हैं, लेकिन हमारे अभी तक हम लोग प्रिपरेशन है या प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो उस तरह नहीं हो रहे जितने होने चाहिए। पाँच दिन में दस दिन के प्रोग्राम से कोई हमें अफेक्ट नहीं पड़ेगा, हम ये अच्छी तरह जानते हैं और कोचेस भी ये बात जानते होंगे कि अगर किसी को ट्रांसफॉर्म करना है या उनको इम्प्रूव कराना है, एनहांस करना है, तो वो मिनिमम थ्री मंथ्स या फोर मंथ्स का प्रोग्राम आप अडॉप्ट
अच्छा फैसल भाई, एक चीज़ और आप देखें कि पीसीबी का जो प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम है उससे ज़्यादा लड़के जो पीएसएल के फ्रेंचाइज का प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम है वहाँ से निकल के आ रहे हैं।
लाहौर लाहौर कलंदर से।
मैं <laughs> उसी की तरफ लाहौर कलंदर की बात करूँ, क्या कहते हैं फैसल भाई?
अक्सर उसकी वजह है कि क्योंकि पीसीबी के जितने भी प्रोग्राम्स हैं ये अच्छी तरह आप जानते हैं कि वहाँ पे हम प्लेयर्स को सिलेक्ट करते हैं। इससे पहले ओपन बेस हम टीम फॉर्मेशन कर रहे थे, टीम बना रहे थे, टैलेंट को देखा हमने टीम बनाया और उनको दो चार दिन में ही आप कंपटीशन फ़ेज़ में डाल देते थे, यानी उनकी प्रैक्टिसेस भी नहीं होती थी।
हम्म।
और अभी भी ये देख रहे हैं कि उनकी उनको प्रिपरेशन का टाइम नहीं मिल रहा। सो, हमें सिर्फ़ ऐड करनी है चीज़ें चीज़ें बहुत अच्छी हैं कि हमें प्रिपरेशन टाइम बढ़ा दें किसी भी एंटर होने से पहले। और जहाँ तक आपने कलंदर की बात की है दूसरे प्रोग्राम्स की, ये प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम फॉलो कर रहे हैं। पीसीबी प्लेयर डेवलपमेंट प्रोग्राम फॉलो नहीं कर रहा क्योंकि वो ओपन नहीं है।
हम्म।
और जो लड़के खेल के आ रहे होते हैं, परफॉर्म कर लेते हैं, वो सिलेक्टेड लड़के होते हैं, उन पर थोड़ा बहुत अकेडमीज में काम होता है, लेकिन हमें बड़े कैनवस पे चाहिए।
ज़बरदस्त।
यही वो वजह है कि पाकिस्तान की स्ट्रेंथ है कि हमें कोई ना कोई प्लेयर मिल जाता है जब क्रिकेट ज्यादा खेल रहे थे। अभी हमें बहुत ज्यादा रिफाइन करना होगा, कुछ डिसीजंस लेना पड़ेंगे कि हमें डोमेस्टिक से बहुत गहरी नजर रखना पड़ेगी कि किस फॉर्मेट में कौन लड़का परफॉर्म कर रहा है और उसको किधर फिट इन करें। तो यही है मेरे हिसाब से।
यार ये बात सही है आपकी, मैं इस बात से अग्री कि जो प्लेयर्स कहीं ना कहीं से खेलते हुए आ रहे होते हैं, चाहे वो अपने आ, शहर की टीम से खेल रहे हों, डिपार्टमेंटल, अब तो डिपार्टमेंट ख़त्म हो गए, उन लोगों को ज़्यादा मौका मिल जाता है नेशनल क्रिकेट एकेडमी में जाने का, बनस्बत इसके कि नए प्लेयर्स की फाइंडिंग करें। तो गली मोहल्लों से जो फ्रेंचाइज क्रिकेट लेकर आ रही है प्लेयर्स।
बिल्कुल नहीं, और इसमें आपको बिल्कुल लाहौर को तो स्पेशली क्रेडिट देना पड़ेगा, क्योंकि ये भी बड़ा बात होती है कि आप you know corporate social responsibility है आपकी कि यार आप अगर एक काम कर रहे हो तो उसमें साथ लोगों की भी असिस्ट हो, कोई नया टैलेंट भी आइडेंटिफाई करें, और इन द लॉन्ग रन अगर आपको उसको प्लेयर मिलते हैं तो पाकिस्तान को फ़ायदा है। It's all about Pakistan. मुझे तो भी सबसे ज़्यादा टैलेंट जो वैसे रिसेंटली आपको नज़र आया वो केपी से नज़र आ रहा है, which is providing to Afghanistan and Pakistan.
Sir मैं एक और चीज़ भी आपकी बात केपी से बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं अग्री हूँ, काफ़ी प्लेयर्स आ रहे हैं, लेकिन हसीबुल्ला एक्सट्रीम टैलेंट बलूचिस्तान से अंडर 19 में दो सेंचुरियाँ की फैसल भाई हसीबुल्ला, और क्या शानदार प्लेयर है वो लड़का। मैं समझता हूँ कि उसको एक चांस देना चाहिए ताकि क्वेटा और बलूचिस्तान की हौसला अफजाई हो। एक छोटा सा कमेंट आप दोनों का चाहिए इस पर।
नहीं, बिल्कुल आपको ए टीम में तो चांस देना को आपका जो भी ओवरसीज टूर आ रहा है उसके ऊपर या कोई टीम आती है तो ए टीम में चांस दें, और अगर परफॉर्म करेगा तो वाई नॉट पाकिस्तान टीम के लिए तो।
हम्म। क्या कहते हैं फैसल भाई?
रिजवान सही कह रहे हैं, लेकिन मैंने अभी ये देखा है रिसेंटली पाकिस्तान के जो जितने भी लड़के डोमेस्टिक में कहीं ना कहीं परफॉर्म करें उसको कहीं ना कहीं इंडक्ट जरूर कर रहे हैं, मिस आउट नहीं हो रहा। और कोविड की वजह से इतने लड़के एंटर हो रहे थे या टीम का हिस्सा बन रहे थे कि जिसकी वजह से प्लेयर पूल हमारा बहुत बड़ा हो गया है, तो हमारे पास ऑप्शन ज्यादा है। थोड़ा सा चीजों को और मजीद इंप्रूव और ऐड करने की जरूरत है तो हम बहुत अच्छे हो जाएंगे। हसीब इज गुड प्लेयर, आपको ये आइडेंटिफाई करना होता है ये टैलेंट है जो आगे चल के हमें कितने अरसे के बाद काम आएगा, सो उसको आप लूप में या डेवलपमेंट प्रोग्राम में लेके आ जाएं और उसको मॉनिटर करें डोमेस्टिक में।
ये बात, और फिर वो स्किल्स उसकी फर्निश कर लें, उस पर थोड़ा सा काम कर लें जिस पे पूरी दुनिया में काम हो रहा होता है। अब तो मोहम्मद यूसुफ भी हैं और शॉन टेट भी हैं भाई, बड़े बड़े लोग हैं। बहुत शुक्रिया। फैसल अतहर हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक ओपनिंग बैट्समैन, और उसके साथ साथ रिजवान हैदर क्रिकेट एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे। अगले हफ्ते फिर होगी आपसे मुलाकात, अपना ख्याल रखिएगा।